तो, तो फ्रेंस, आज मैं Unboxing करूंगा Geo का Dongle 2, तो चलीए Friens देखते हैं कैसा हैoptर Dongle2, तो यह मेरा जो वीडियो है unboxing का, यह पहला वीडियो है मेरा चैनल में, तो आशा करता हूं आप को पसंद आएगा, तो चले फ्रेंस, इसको देखते हैं , तो यह जो Geo Dongle2 है, इसको प यह खूल गया तो फ्रेंड्स यह देख सकते हैं आप यहां पर ऐसा दीख रहा है जियो का यहां पर लोगो दिया गया है और यहां पर कुछ लिखा गया है वह हम पढ़ लेते हैं पहले तो क्या लिखा गया है वह हम पहले जानेंगे इसके बाहर में जी यहां पर आप देख सकते हैं कि box के अंदर क्या-क्या चीजें आपको मिलने वाली है वो यहां पर बताया गया है वन मोबाइल राउटर, वन यूएसबी एडप्टर, वन क्यूएसजी मतलब क्विक स्टार्ट गाइड और वन वारेंटी कार्ड, यह आपको चार चीज यहां पर मिलेगा और इसका जो MRP यहां पर बोला गया है 3,119 रुपीज फ्रेंड्स, एक्चुल में मैंने इसको Reliance Digital Store से 1,999 रुपीज में खरीदा है तो इसका जो प्राइस है, इस प्राइस में मैंने नहीं खरीदा है तो यह मुझे मिला इस प्राइस में तो यहां पर एक Customer Care Number भी दिया गया है, आप देख सकते हैं तो इस Customer Care Number पर आप संपर्क कर सकते हैं, अगर कोई प्रॉलम आए तो यहां पर एक Tag Line दिया गया है, बड़ा ही अच्छा With Love from Jio तो चलिए देखते हैं कितना लव करती है, फ्रेंड यह Jio Company तो यहां पर इसका Box खोले Yes, खुल गया खुलने के बाद, यहां पर क्या क्या आता है यह सब क्या क्या दिया हुआ है, चलिए देखते हैं Features of Jio, Jio Dongle 2 तो क्या क्या features दिया गया है, वो बताया गया है Create your own hotspot अपना खुद का hotspot आप यहां पर बना सकते हैं Connect up to 10 devices via Wi-Fi तो Wi-Fi से आप 10 device connect कर सकते हैं इसमें और Enable Jio Voice, इससे voice calling भी कर सकते हैं और Suit of Digital Services, तो यहां पर Services भी, Services के लिए यह बहुत अच्छा है, यहां बोला गया है तो Friends, यह चार features यहां पर दिये गया हैं तो इस features के बारे में मैं आपको अगले वीडियो मतलब एक और वीडियो मैं इसका बनाऊंगा Jio Dongle 2 का, उसमें मैं यूज करके, खुद यूज करूँगा इसको और यूज करने के बाद आपको बताऊंगा कि मुझे कैसा लगा तो फिलहाल अभी जो Unboxing कर रहा हूँ तो उसको मैं आपको दिखा दूँ, यह सब चीजे ही दी गई है, यहां पर लिखा हुआ है अब देखते हैं यहां पर क्या क्या दिया गया है, यहां पर जो दिया गया है, पहले यह, जो manual रहता है, वो आपको मिलेगा warranty card, यहां पर आपको for device, 1 year का warranty मिल रहा है, accessories के लिए 6 month का, यहां पर warranty card आपको देखने मिलेगा, यह आप पढ़ सकते हैं, इसको side में रखते हैं अब ये क्या है About Your Device, डिवाइस के परें बताया गया है क्या-क्या है, क्या-क्या नहीं है यहां पर LTE, Indicator कैसा Blink करेगा, कौन सा Light चलेगा, कौन सा on होने पर, आप मतलब क्या signal पा सकते हैं तो यहां पर दिया गया है बताया गया है Wi-Fi on होने पर ऐसा light जालेगा green या फिर blue ऐसा बताया गया है तो यहां पर देख सकते हैं जिसे 5 step to be connected everywhere यहां 5 step भी दिया गया है कैसे connect करना है यह हो गया इधर अब यहां पर जियो जॉइन यहां पर जॉइन करने के लिए कैसे जॉइन कर सकते हैं वो यहां पर दिया गया है तो यह सब यहां पर रख देते हैं फिलाल अब देखते हैं बॉक्स के अंदर और क्या है यहां पर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स यह है एडप्टर जो बूला गया था बॉक्स के बाहर में तो यहां पर इंडिया में डिजाइन किया गया है इसको और यहां पर क्या कर दिया गया और देख लेते हैं made in China China में बना है और इसका जो output आपको देखने को मिलेगा यहां पर देख सकते हैं 5V का है और 1A का output इसको मिलेगा तो यह सब चीज़ें यहां पर दी गई है यहां से connect होगा आप देख सकते हैं तो यह तो connect होगे यहां पर रख देते हैं इसको अब इसमें क्या है जी यह है में चीज़ यह है dongle 2 तो चलिए फ्रेंड्स आप इस dongle 2 को देखते हैं dongle 2 यह है देखिए आप देख सकते हैं dongle 2 को जियो लिखा हुआ यहां पर और यहां पर वाइफाई का जो signal दिया गया है और यहां पर blink करने के लिए light दिया गया है तो यह चीज़े दी गई है और यहां पर आपको 4G का जो network है वह यहां पर देखने को मिलेगा अगर यहां पर light blink करेगा तो उससे आपको इंडिकेट जो मिलेगा वहां पर आपको user guide जो manual दिया गया है वहां पर आपको देखने को मिल जाएगा कि क्या-क्या उसमें कौन सा light जलने पर क्या आपको इंडिकेट करेगा तो चलिए फ्रेंट्स यह जो USB यहां पर port दिया गया है उसको हम देख लेते हैं इसको निकालना पड़ेगा थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है निकलेगा जरूर निकलेगा निकल जा भाई निकल लिए यह देखिए यहां निकल लि का सैट में ठ्वड़ा सा इंग्रे है तो अच्छा डिजाइन अब देखते हैं थोड़ा सीम कहां लगता है सिम के लिए क्या किया गया है यहांसे कट दिया गया तो सिम का देख लेते हैं कैसे इसको लगाना है छुए देखते हैं और दो जन्ट आ यहां पर आपका डॉंगल 2 इसको यहां पर आपको ऐसे खोलना पड़ेगा खोल कर ऐसे ओपन करना पड़ेगा ओपन करने के बाद यहां पर आप सीम इंसर्ट कर दीजिएगा सीम इंसर्ट करने के बाद इसको लगा के फिर इधर आपको अपकर देना पड़ेगा बस सीम लग गया अब इसको आप यहां से खोल के मैं थोड़ा खोल देता हूँ यह खोल के आप adapter में connect करके लगा सकते हैं तो यह आपने देखा पूरा यहाँ पे सब कुछ दिया गया है क्या क्या दिया गया है password दिया गया है जिससे कि आप पहले login करना पड़ेगा यह सब चीजें यहाँ पे दी गई है तो फ्रेंड्स इसको अब लगा देते हैं यहाँ पे तो कुछ दिया नहीं गया है तो यहाँ पे login करने के लिए configuration page दिया गया यहाँ पे आप login करके इसको देख सकते हैं username डाल कर password डाल कर आप password चेंज भी कर सकते हैं तो यह हुआ dongle 2 आपको दिखाया पूरा अच्छा लग रहा है और इसको connect कैसे करना है वो मैं आपको बता रहा हूं यह देखिए आप सभी को तो आता ही होगा लेकिन फिर भी मैं दिखा दे रहा हूं यह ऐसे करके यहाँ पे connect कर सकते हैं connect हो जाओ यार हो गया देखिए आप इस mode में भी रख सकते हैं इस mode में भी रख सकते हैं आप चाहे जैसे मन वैसे रख सकते हैं तो flexible है पूरा बहुत अच्छा है और आपको सबी चीज इसका specification जो है सब बता दिया unboxing भी होगे यह फ्रेंड़ तो आपको यहाँ पर यह मिल रहा है दोनों और फिर यह मिल रहा है तो तीन चीज मिल रहा है आपको यहाँ पर देखने को और साथ-साथ आपको free में एक डबा मिल जा रहा है तो बस इस unboxing में इतना ही और भी एक वीडियो में बनाऊंगा जैसा कि मैंने आपको अभी बताया कि और एक वीडियो बनाऊंगा मैं Jio Dongle 2 के बारे में जिसमें आपको पूरा use करके मैं आपको बताऊंगा कि actual में ये है कैसा कैसा काम कर रहा है कितने दूर तक काम कर रहा है और ये actual में मतलब ठीक है या नहीं आप खरी सकते हैं या नहीं वह मैं बताऊंगा तो फ्रेंड्स अभी इस वीडियो में इतना ही आपको यी वीडियो कैसा लगा आप जरू जरू कमेंट करें कमेंट बॉक्स में अगर अच्छा लगा हो तो प् झाल